दोस्तों, ये प्रश्न मेरे पास अक्सर आता है कि भैया एक अच्छी PERSONALITY कैसे बनाए, एक अच्छा व्यक्तित्व कैसे बनाए कि हम कॉन्फिडेंट हो, मजबूत हो, लोग हमारा सम्मान करें, हमारा चलने उठने का तरीका, लोगों से बात करने का तरीका, इस दुनिया में जीने का तरीका कैसे डेवलप करें, क्या वो चीज़ें हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए। आज इस वीडियो में आपको कुछ पॉइंट्स दूँगा, इनको फॉलो करना, अपनाना, इनके बारे में सोचना, प्रैक्टिस करना, फिर देखना आपकी PERSONALITY में कैसा निखार आता है, कैसे आप एक बेहतरीन इंसान बन के उभरते हो। आपको अपनी PERSONALITY को शांत बनाना है, सटल बनाना है, सिंपल बनाना है, रिलैक्स्ड बनाना है, ना ज्यादा अग्रेसिव, अपने आप को थोप रहे हो लोगों पर, ना बिल्कुल गायब कि ये इंसान है ही नहीं, किसी को पता नहीं कि वो इंसान है या नहीं है। तो आप जहाँ भी जा रहे हो, जिसके भी बीच में उठ बैठ रहे हो, थोड़ा सा रिलैक्स रहना। जैसे आप अपने घर में बैठे हो, अपने भाई या बहन के साथ बातें कर रहे हो, उतना इनफॉर्मल नहीं होना, पर उतना रिलैक्स्ड होना है, मन को उतना आराम देना है, किसी की भी बहुत ज्यादा परवाह नहीं करनी कि कोई मुझे जज कर रहा है, कोई मुझे देख रहा है, उसके हिसाब से जीना, उसके हिसाब से जीना, ऐसा कुछ नहीं सोचना। जहाँ भी जा रहे हो आराम से रिलैक्स होकर बैठो या रिलैक्स होकर खड़े हो, सिंपल सीधे तरीके से बातें करो। इसमें सबसे जरूरी चीज ये है कि आपको अपने आप को लोगों को शो नहीं करना, दिखाना नहीं है कि मैं हूँ। कई लोग करते हैं ना, अपने आप को दिखाना चाहते हैं कि मैं आ गया हूँ, अटेंशन सीक करते हैं, वो चीज गलत है। उसमें आप अटेंशन तो सीक करोगे, पर वो नेगेटिव अटेंशन होगी, लोग आपको नकारात्मक दृष्टि से देखेंगे, वो आपको नहीं करना। तो सबसे पहले अपने आप को रिलैक्स करना सीखो, शांत भाव से कहीं भी जाओ। दोस्तों, जब भी आप बात करो क्लियर होनी चाहिए, जो आप कहना चाह रहे हो वो बिल्कुल क्लियर शब्दों में कहना है, चाहे धीरे बोलो। तेज बोलना कोई बहुत बड़ा गुण नहीं है। धीरे बोलो, रुक रुक कर बोलो, सोचो फिर बोलो, लेकिन आपकी बात उस इंसान तक क्लियर एंड क्रिस्प जैसा आप चाहते हो वैसी पहुंचनी चाहिए। सबसे बड़ी सफलता यही है। लोग क्या फास्ट बोलने के चक्कर में, एक्सेंट मारने के चक्कर में, दूसरी भाषा में बोलने के चक्कर में अपनी बात लोगों तक पहुंचा ही नहीं पाते। सबसे बड़ा नुकसान यही है। तो कम्युनिकेशन का, बातचीत का सबसे मेन मोटिव ये होता है कि आपकी बात क्रिस्प एंड क्लियर दूसरे इंसान तक पहुँचे। दोस्तों, आपकी जो प्रेजेंस है वो सूदिंग होनी चाहिए, उसमें एक शीतलता होनी चाहिए। और वो कैसे होगी? जब आपका मन, आपकी सोच पावन होगी। और मन कैसे पावन होगा? जब आप अपने जीवन के बारे में, अपने बारे में अच्छा सोचोगे, अपनी इज्जत करोगे, जीवन को अच्छा महसूस करोगे, खुश महसूस करोगे और दूसरों के लिए अच्छी कामना करोगे, सब सुखी रहे, सबका भला हो, सबको अच्छा जीवन मिले, किसी का बुरा ना हो। तो मन में जो गर्मी है, नकारात्मकता है, गलत भाव है उनको निकालना है, मन को अच्छे भावों से भरना है, पॉजिटिव ख्यालों से भरना है, अपने लिए, दूसरों के लिए। हमेशा आपका मोटिव होना चाहिए कि मुझे किसी की हेल्प करनी है, किसी की मदद करनी है। जब भी किसी दुखी इंसान को देखो, कोई परेशान इंसान को देखो, आपका मोटिव होना चाहिए कि मुझे इसको मोटिवेट करना है, इसको सुख देना है, इसकी मदद करनी है, इसका साथ निभाना है, लोगों को सही राह दिखाना है, लोगों की बातें सुननी है, उनको समझना है, लोगों को उनके बारे में अच्छा महसूस कराना है, उनकी पीठ थपथपानी है। तो जहाँ आपकी इंटेंशन प्योर हो गई, विचार शुद्ध हो गए, सकारात्मक हो गए, पावन हो गए, वहाँ अपने आप आपके अंदर से पॉजिटिव वाइब्स निकलेंगी, लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाओगे, आपकी छवि पावन हो जाएगी, लोग उससे मंत्रमुग्ध होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, कई लोग कहते हैं बिल्कुल स्ट्रेट बैठो, सीधे अटेंशन में, और कई लोग बिल्कुल लेट जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, किसी सोफे में बैठे उस सोफे में घुल जाएँगे, हाथ कहीं पड़ा है, पैर कहीं पड़ा है। दोनों ही चीजें सही नहीं है। आपको अपना पोस्चर मेंटेन करना है, उसमें दो चीजों का मिश्रण होना चाहिए। I am important, मैं जरूरी हूँ, I am relaxed, मैं आराम से हूँ। इन दो चीजों को मिक्स करो, चाहे खड़े हो बैठे हो, फिर उस स्थान को ग्रहण करो। जैसे सोफे पे बैठे हो तो ये नहीं कि यूँ यूँ ऐसे स्ट्रेट बैठे हो, ऐसा नहीं है, पीछे होके बैठो, पर यूँ नहीं बैठना, सामने की तरफ देखो, अच्छा महसूस करो, राजाओं की तरह बैठो, कौन रोक सकता है आपको? मुख पर मुस्कान लाओ, लोगों के चेहरे की तरफ देखो, मुस्कुराते हुए देखो, लोगों की आँखों की तरफ देखो, नजरें नहीं छुपानी। अपने आप को अपने जीवन का वीआईपी समझो और लोगों को उनके जीवन का वीआईपी समझो। और दोस्तों, कई लोगों को प्रॉब्लम होती है कि हम चल नहीं पाते अच्छे से, हमारी चाल ढाल ठीक नहीं है, लोग मजाक भी उड़ाते हैं। तो दोस्तों, एक बात का ध्यान रखना, जब भी आप चल रहे हो अपने आप को इंपॉर्टेंट समझ कर चलो, मैं जरूरी हूँ, शान से चलो, जिसको देखना है देखे, नहीं देखना ना देखे, जो सोचना सोचे, मैं चल रहा हूँ। When you walk, walk like the hero of your life. दोस्तों, जहाँ भी आप जा रहे हो, जिस भी जगह आप मौजूद हो, अपनी एक जगह वहाँ ढूंढो, एक कंफर्टेबल जगह वहाँ ढूंढो, अपना एक स्पेस वहाँ पर बनाओ। चाहे उस कमरे में सारे अनजान लोग हों तो भी एक जगह ऐसी ढूंढो जहाँ आप अच्छे से खड़े रह सकते हो, वहाँ जाके खड़े हो जाओ और वहाँ से उस कमरे को ऑब्जर्व करो, लोगों को ऑब्जर्व करो। चाहे आप एक इंटरव्यू में बैठे हो, सबसे पहले कुर्सी को ग्रहण करो, आराम से उसमें बैठो, फिर आगे की वार्तालाप करनी है। किसी भी चीज को शुरुआत करने की जल्दी नहीं करनी, सबसे पहले उस जगह थोड़ा सा कंफर्टेबल होना है, कुछ एक सेकंड लगेंगे। कुर्सी पे बैठे शांति से, सही पैर का पोस्चर बनाया, कंफर्टेबल हल्के से हुए, फिर ग्रीट कर रहे हो। कुछ एक सेकंड लगेंगे, दो तीन सेकंड लगेंगे, लेकिन ये काम जरूर करना है, क्योंकि जब आप थोड़ा सा एक स्पेस में, एक जगह में रिलैक्स हो जाते हो ना, तो आप आगे की बातचीत बहुत अच्छे से कर पाते हो। चाहे आप एक प्रेजेंटेशन दे रहे हो, सबसे पहले जाओ स्टेज पर, माइक को एडजस्ट करो, वहाँ ढंग से खड़े हो, आराम से खड़े हो, फिर शुरू करो। शुरुआत की जल्दी नहीं होनी चाहिए, या फिर आपको प्रेजेंटेशन चलते हुए भी देनी है ना, तो जगह ढूंढ लो, यहाँ से यहाँ चलूँगा, फिर अपनी बात शुरू करो। कभी भी इंटरेक्शन की जल्दी मत करो, सबसे पहले एक स्पेस ढूंढो, वहाँ पे कंफर्टेबल हो, फिर बात करो। बहुत से लोग ऐसे होंगे जो किसी ना किसी हायरार्की में आपसे कम होंगे, किसी ना किसी तरीके से आपसे कम होंगे, चाहे वो पोजीशन हो, चाहे वो ज्ञान हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे कुछ भी हो। हमेशा के लिए अपना उसूल बना लो कि ऐसे लोगों को कुछ एक्स्ट्रा देना है जिसकी वो उम्मीद करते हैं। वो आपसे थोड़ी बहुत रिस्पेक्ट की उम्मीद करते होंगे और थोड़ा बहुत उनको लगेगा आप में घमंड होगा, एटीट्यूड होगा, लेकिन आप उनको कुछ एक्स्ट्रा दो। बिल्कुल घमंड नहीं करना, बहुत प्रेम भाव से उनसे मिलना है, उनके हालचाल पूछना है, उनसे बातें करनी है, पीठ थपथपानी है, कंफर्टेबल बनाना है। इससे उनकी जो एक्सपेक्टेशन है ना, वो तो मीट हो ही जाएँगी, उनको और अच्छा लगेगा। आपकी एक बहुत अच्छी छवि उनकी निगाहों में बन जाएगी। लेकिन थोड़ी सी अथॉरिटी, थोड़ा सा डर होना चाहिए। उनको यह पता होना चाहिए कि मैं इस इंसान से बदतमीजी नहीं कर सकता, गलत बात नहीं कर सकता, गलत काम नहीं कर सकता। वो करूँगा तो ये एकदम से गुस्से में आ जाएँगे, वरना जनरली ये मेरी बहुत रिस्पेक्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छे से बात कर रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। कोई कुछ गलत करता है, बदतमीजी करता है, उसको सिर्फ एक फाइनल वार्निंग देनी है, उसके बाद पनिशमेंट देना है, रिजल्ट दिखना चाहिए। इसके बाद आते हैं वो लोग जो किसी ना किसी हायरार्की में आपसे ऊपर हैं, किसी ना किसी तरीके से आपसे ऊपर हैं, उनका औहदा आपसे ऊँचा है। हमेशा ऐसे लोगों को उनके संघर्षों के लिए, उनकी मेहनत के लिए रिस्पेक्ट दो। उनसे डरना नहीं है, उनको भगवान नहीं समझना है, थोड़ी सी इज्जत देनी है उनके संघर्षों को, उनके एफर्ट्स को, उनके टैलेंट को। उनसे जितना सीख सकते हो सीखो, थोड़ा सा अप्रिशिएट करो और अथॉरिटी का सम्मान करो। इन कुछ पॉइंट्स का ख्याल रखना। कहने को बहुत कुछ है, आगे बताता रहूँगा। फिलहाल ये आपकी बहुत मदद करेंगे एक अच्छा जीवन जीने में, एक अच्छा व्यक्तित्व बनाने में, लोगों के सामने, दुनिया के सामने। Thank you and all the best.